आप सब को मेरा नमस्ते आज में आपको स्तन्पान कैसे काम करता है उसके बारे में थोड़ा समझाऊंगी बतलब स्तन्पान के विढ्नान कैसे वह दूद कैसे बनता है दूद कैसे बाहर निकलता है उसके बारे में थुड़ा समझाऊंगी तो आपको पता चलेगा कि प्रेस्ट यह है आपका स्टन पान टिक है तो यह स्टन है यह साइट क्रॉस सेक्षण लेंगे तो यह स्टन ऐसा दिखता है अंदर से एगता है यह जो है यह वाला यह निपल है ऐसारी नलिया स्याइप ठेक करया सकाथिक् है आजु बाजू वाला जो पतली की दूद्ध नहीं उता है दूद जमा कहा होता है दूद जमा होता है यह जो पड़ी नलिया है जो काले भाग के नीचे है तो वहां पर मा का दूद यहां पर जमा होता है और यहां पर देखें यह है दूद बनाने की फैक्टरी मैं जैसे पेशी है लेकिन मैं उसको फैक्टरी बोलती हूं यहां पर तो यहां पे पूरा जो पेश्या है जहां से दूद बनता है और आगे उपर की जो पेश्या है वहां पे दो हॉर्मोन काम करता है यहां पेश्या है यहां की होले की काम करेगा प्रोलक्तिं प्रोलक्तिं कया करता है वह दूद बनता है प्रोलाक्टन ने प्रोलाक्टन तहना रखना है दूद बनाता लेकिन एक बार दूद बन गया तो भी तो निकालना है जैसे मा बच्छे के बारे में सोचती है जैसे बच्छा नसधीक हाता है तो उक्षिटोसिन करना है oxytocin oxytocin क्या करता है कि जो बहार की पीश्या को संकोषता है और दूद बहार निकालता है तो यह दोनों वहमोन होना बहुत ही जरूरी है तो यह तो हो गया आपके दो हॉर्मोन है एक बार वापस बताती हूं कि प्रोलैक्टिन है प्रोलैक्टिन क्या करता है यह दूद बनाता है ठीक है और यह जो ऑक्सिटोसिन है ऑक्सिटोसिन क्या करता है वह दूद को बहार निकालता है अगर प्रोलैक्टिन होगा और ऑक्सिटोसिन नहीं बनेगा तो फिर मां दूद बनाएगी लेकिन दूद बहार निकालेगी नहीं तो ओक्सिटोसिन होना भी उतना ही जरूरी है तो मैं आपको प्रोलाक्टिन और ऑक्सिटोसिन के बारे में भी थोड़ा बताऊंगी ठीक है यह जो सारा भाग है यह वाला भाग यह सारा है ब्रेस्ट का टिश्यू है ब्रेस यह सारे फाइब्रिस टिश्यू है यहां पर भी थोड़ा वसा भी होता है यह जर्भी भी होती है तो कहीं माई आपके पास आएगे किया रहे मेरी चाती स्थान मेरा चोटा है तो आएगा कि नहीं तो आपको मा को बोलना है कि यह जो दूद बनाने की फैक्ट्रिया सब में लगबख एक ही मात्रा में होती है लेकिन कभी-कभी यह आगे जो उसके आज़वाजव में जो चर्भी होती है चर्भी की मात्रा यह वसा की मात्रा अलग-अलग हो सकती है इसलिए बड़े या छोटे हो सकते है ठीक है तो आपको दिहान में रखना है और यह देखिए यह बड़ी बड़ी नलिया जहां पर दूझ जमा होता है वह काले भाग के नीचे है बच्चे को ऐसे लाना है जिससे बड़ा Type 좌न मुझारी हे है क्यों नीचे काला भाग आप जाना चीए? क्यों क्या होता है कि बच्चा जबी दबाता है तो नीचे के होट दबाता है, जैसे हम लोग भी खाना खाते हैं, तो हमेशा हम नीचे रखते हैं, उपर नहीं रखते हैं, क्यों नीचे रखते हैं, क्योंकि यह जो हमारा नीचे का जड़बा है, वो हम दबा सकते हैं, उसे हम लोग यह चबा सकते हैं, उसी तरह बच्चा ज निपल के उपर आने चाहिए और उसके नीचे के होटे यह पूरा जो अपका जो अपका जो बॉडर रहे काले बाग है उपर आना चाहिए ठीक है लेकिन पूरा जो नीचे काला भाग है और थोड़ा काला सफेद मरला भी आपका सतन का भाग भी बच्चे के मुह में जाना ज़रूरी है, ठीक है, अगर बच्चे के मुह में सिर्फ निपल गया जैसे मैंने आपको वहां पे वीडियो में दिखाया था पहले सेशन में, कि पे दूद जमा होता नहीं है, ठीक है, तो आपको यहां पे बहुत ध्यान देना है, ठीक है, अब ही मैं आपको प्रोलाक्टिंग के बारे में बताने वाली हूँ, प्रोलाक्टिंग क्या है, वह हॉर्मोन है और वह दूद बनाता है, ठीक है, तो होता गया है कि जबी बच् आप संक लिगरेती हैं, मा के मस्तिक में , और मा स्थिस्ट से हॉर्मोन है appelle क्रोलॉक्तिन. एक prolactin करके hormone बहार निकलता है और वो इस्तन को ज्यादा दूद बनाने के लिए उत्वित करता है तो यह जो stimulation बोलते है prolactin stimulation, prolactin क्या करता है? दूद की मातरा बढ़ाता है तो यह बहुत ही important चीज है रात में prolactin के मातरा बहुत ज्यादा होती है तो जो बच्चे रात में दूद पिते हैं उनका वजन बहुत अच्छा बढ़ता है आप देखना तो क्योंकि prolactin है वो दूद बढ़ाता है तो दूद बढ़ाने का hormone कभी बढ़ता है रात में तो मदर को बोलो कि आप बच्चे को हर 3-3 गंटे में उठा उठा के दूद पिलाओ ठीक है जो बच्चा रात में दूद पिलाएगा इतना हेल्दी होगा तो आपको वह ध्यान में रखना है कि प्रोलाक्टिन कभी पढ़ता है जब बच्चा सक्लिंग करता है जब बच्च बढ़ेगा लेकिन सही टेकनीक से पिलाना है क्या होगा बच्चा दूद खीच नहीं सकेगा और रहे जागा और उससे फिर वह धूद पढ़ेगा नहीं दूद बहार निकालना बहुत जरूरी है यह जो है आपका oxytocin, अब इवन आपको ॉक्सि'dोसीन के बारे में भी बताया हुआ है, कि oxytocin क्या है oxytocin एक hormon है, जिससे मां के शरीर में दूद बना हुआ है मा के स्थान में, दूद बाहर फेकना भी oxytocin का काम है, दूद को बाहर निकालना तो वो दूद बाहर कैसे निकलेगा, जैसे ही माँ बच्चे के बारे में सोचेगी, जैसे ही इसकी ममता जागेगी, वैसे ही ऑक्सिटोसिन बढ़ेगा, जैसे ऑक्सिटोसिन बढ़ा, वो बच्चा दूद बाहर निकलेगा और तुरंट बच्चे का मुह भर जाएगा, जैसे आत्मविश्वास है, बच्चा नस्डीक है, बच्चा खुश है, बच्चा बढ़ रहा है, वही टाइम पर ऑक्सिटूसीन की मात्रा ज्यादा बढ़ती है, खुश कैसे रखेंगे? पहले तो मा को बोलना है कि बच्ची के बारे में सोचे, बच्चा हेल्दी हो, जो कॉफिडेंट होगी मदर, उसको कोई दुख नहीं होगा, कोई उसके परेशान नहीं करेगा, अच्छे उसका स्वास्ते है, तो आपको यह उक्सितोसिन पे भी बहुत ही ध्यार दखना है, यह उक्सितोसिन होर्मोन है, यह होर्मोन और क्या करता है, जो मा का यूटरिस है यूटरिस को भी वो कॉंट्राक करता है, मलब उसको संकोचित करता है, तो जो खुण जो है, थोड़ा सा भी जो खुण है, वो बाहर निकल आ जाता है, और पोस्पार्टम हैंब्रेज नहीं होए, उसके लिए उक्सितोसिन होना बहुत जरूरी है, क्या करेगा, कि यह कभी मा दूद नहीं पिला सकती है, या तो दूद नहीं निकल रहा है, तो बच्चा दूद नहीं किच रहा है, या मा को नहीं मालूम है कैसे टेकनीक से दूद पिलाना है, तो उसमें क्या होता है, कि दूद ब्रेस्ट में स्थन में रह जाता है, तो यह ब्रेस्ट में जो स्तन को बताता है कि अभी दूद ज्यादा बनाओ मत क्योंकि अभी आपको ये दूद बनाना बन करना क्योंकि बच्छा दूद नहीं पी रहा है या तो मा को ये टेक्नीक मालूम नहीं है कि कैसे दूद पिलाना ठीक है तो वो दूद अंदर का अंदर ही रह जाता है पहले तो क्या होगा कि थोड़े उसके स्थन थोड़े कड़क हो जाएंगे फिर उसमें इंफेक्शन होगा यह सारे प्लॉब्मों होगे तो यह जो milk in imagery factor है यह आपको ध्यान में रखना है कि मां के स्थन में जितना भी दूद है वो मां को स्थन पान द्वारा निकालना है तो यह है हमारा यह इतना मुझे आपको बताना था कि दूद कहां पर बनता है कौन से दो हर्मोन है और milk inhibitory factor को क्या बोलते है ठीक है तो यहां पर मैं यह मेरा session कहतम करती हूँ और मैं आपको अभी यहां पर एक टूटार दिखाने वाले हैं इसका नाम है कि importance of breastfeeding कि breastfeeding क्यों important है okay thank you हुआ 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 है